बड़ो को प्रणाम, छोटो को राम राम, क्या खाऊं क्या बनाऊं के सफर में आप सभी का सौगत है आज हम गीता जी के गुलगप्पे ठ्राय गनने कोशामबी आए हैं तो टेस्ट करके बताता हूँ आपको मुझे कैसा लगा, कैसे हैं इनके टेस्ट और आप सभी आए इन्जोई करें, वो देखें पीछे पापड़ी मिल दिया, चलो ठीक तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले बताता हूँ मैं और मेरा भाई कोशामबी किसी काम से गए थे, लेकिन वापसी में हमने एक जगा गीता दीदी को गुलगप्पे बेस्ते देखा मेरे लिए अचानक से ये नजारा देखना थोड़ा शौकिन था, इसलिए मैंने सोचा कि यहां के गुलगप्पे टेस्ट करने तो बनते हैं मेरे लिए ये वीडियो बहुत जादा खास है क्योंकि इससे पहले मैंने गुलगप्पे की रेडी, दुकान या गुमचे पर हमेशा आदमियों को ही खड़ा देखा था हाँ, यूटूब पे कई वीडियो में लेडीज को ऐसा करते देखा था, पर रामने सामने ऐसा पहला अनुभव था इनसे बातचीत में पता चला कि इनके बच्चे अभी छोटे हैं और परिवार की मदद के लिए वो गुलगपे बेचती हैं अगर आप इस रास्ते से गुजरते तो एक बार इनके गुलगपे जरूर टेस्ट करें और मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें आज हम आगए हैं कमल हॉस्पिटल के पास एक गुंचा है गोलगपे जो की बहुत यूनीक लग रहा है बहुत डिफ्रेंट लग रहा है और जिसे रन कर रही हैं गीता जी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए इसे रन कर रही है जो समान है गीता जी पे आप एक पार इन्हों ने चाहा कि यह help करें ये खुद बताएंगी कि यह क्यों खड़ी है क्यों खिला रही है क्या रीजन एंटी आप क्यूं मतलब अब मदद करना चाहरे हो अच्छा तो आप देख सकते हैं बच्चे चोटे हैं परिवार में और पती अलग काम कर रहा हैं अंटी अलग काम कर रही हैं और बहुत सपोर्टिव हैं चलो इनके गोलगप्पे टेस्ट करके बताता हूं और आप सभी यहां आओ और कमल हॉस्पिटल के बगल में लेफ्ट ह पहले हम सुखे पापड़ी बनवा रहे हैं और आप दोर मली आलू डलते हैं देखो गोलगप्पे में अंटी ने चने डाले हैं अब वहां से मसाले डाल गींटी तो यहां अंटी दुकंदारी हो जाती है हल्की फिल्की हो जाती है अच्छा चलो यह बहुत डाल दें भाई यह हंजी हंजी पानी है देखो पानी पिखाया अभी पानी भी टेस्ट करके बताएंगे अभी हमारे गोलप्पे राटी हो रहे हैं अब इसे टेस्ट करके बताता हूं कि कैसा बना है यह क्या है अब जो गीता जी ने प्रेम से बना के दियां में इन्हें टेस्ट कर लेते हैं कि कैसे लगें अब वैसे मैंने खाने से पहले आपको बोलते हैं कि यहां जरूर आना है आप लोगे मेरी जित्ते यार दोस्ते हैं भाइस सबने आना है अब जोजब जोजब तेस्ट कर जोजब अब यह तो यह तो मैंने ट्राइब लिए पानी वाले भी ट्राइब करूंगा कि अब अब बहुत अच्छा टेस्ट है बागी दो मेरे भाइटेस्ट करेंगा तो लो बागी दो भाइटेस्ट करें बताएगा अब अब लिए अब कि दर आजब गूरा आएगा तो भी मेरी तरह कि अब कर यह तो हमारे जित्ते यार दोस्तने और जित्ते भी वीडियो देखनें वो सभी भाई आए सभी गीता जी को सपोर्ट करें हां है अब करें वेरी स्ट्रॉंग लीडी शीर नर्जन नी लगा रहे भाई हम बस बढ़िया अब पानी वाले भी ट्राइब कर ले तें दिखा दिखा पानी वाले भी ट्राइब कर लें प्राइब कर दो अत्तिन यह पानी यह टेशिस का गजब आ रहा है प्रेले बाले में तो दसमे से दस नमबर था है इस वाले में दसमे से ग्या रहा है इस वाले में तका बढ़िया लग रहा है नीठा भी टाल के देगे? शुरू इसमें मीठा डाले अजुआ फिसने भाल ख़ाणों वह पार था अधार और बढ़िया लग रहा है यहां प्रेम वेव मोल्ट यह राकंवल हो श्पिटल और यह हमारी जीटा जी यह भी हमारी जीटा जीटा जीएँ यह पी आओ गोलगप्ते का सवाद्लों गोलगप्ते को इंजए करो बागी एकार गुल रपते हैं अभे भी खाके बताएगा आपको अब बहुत बड़ी आए देखे लों सिर्क मैं नहीं कह रहा मेरा भाई भी कह रहा कहीं आप लोगों को लगे वीडियो बनाने जाता है इसलिए बोल देता है कि अच्छा है इससे पहले हमने नान खाई तो वहां पे अम मैंने सच्चाई बताई कि पणीर कैसा था या चोले कैसे था यहां पर जो सच्चाई थी मौड़ी चाणे बीद़ते हैं पर इस ऑर गीता जी यह खिलाने के बाद आपको एक पापडी भी देंगी इक किते रुपे कित दो पढ़ आप सभी आओ यहां ठ्राय करो गीता जी के गुलप्पे मेरेगे बहुत अच्छा लगा स्वाद भी अच्छा था यहां ट्राय करो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट किसी फूड के साथ यह तभी तक सभी को प्रणाम तो चैनल को शेर करें लाइक करें वीडियो को लाइक करें और वीडियो को सब्सक्राइब करें और चैनल को सब्सक्राइब करें नया नया होना है तोड़ी इस वागी बुल्ग पे बहुत अच्छा थी अब सभी आई हैं आई इंजोए करें